नमस्का, मैं होसासी, आयो जर्खन की टॉप 25 पर मोख खबर जानते हैं जर्खन में 31.19 तक के लिए बढ़ा सेमी लोकडाउन जर्खन में कुरोना के बढ़ते संक्रमन को देखते हुए हेमन सुरेन सरकार ने सेमी लोकडाउन को 31.19 तक के लिए बढ़ा दिया है बता दे पवंदिया पूरू की तरह लागू रहेंगी राजी की हेमन सुरेन सरकार द्वारा 15.19 तक कई पवंदिया लागू की गई थी इन पवंदियों को अब 31.19 तक के लिए बढ़ा दिया गया है आपको बता दे की सुक्रवार को ही आपता प्रवंदन प्रादिकार की बैठाक होनी थी लेकिन कीनी कार्णों से वह बैठाक अस्थागित हो गई सन्नी वार को सीम हमन सुरेन ने बैठाक कर सेमी लोकडाउन को 31.19 तक के लिए बढ़ा दिया है इस दोरान पवंदिया पहले की तरह लागू रहेंगी सेमी लोकडाउन के दोरान इन चीजों पर लगे हैं परतिबान स्कूल कोलेज समेत अने सिक्षन संस्थान अगले आदेस तक के लिए बंद रहेंगे लेकिन इन संस्थानों में पचास पिजदी चामता के साथ प्रसासनिक कार्या होंगे स्टेडियम, आउटडोर, इंडोर, पार्क, जीम, जू, स्विमिंग, पूल, परेट अस्तल बंद रहेंगे मौल, रेस्टोरेंट, बैक वेट हॉल और सिनेमा हॉल पचास पिजदी चामता के साथ संचालित होंगे दुकाने रात आठ बए तक ही खुले रहेंगे सिर्फ बार, रेस्टोरेंट और दवाई दुकान नर्मल टाइम तक खुले रहेंगे सरकारी और निजी संस्थानों में 50% पर काम होगा बायोमेट्रिक सिस्टम बंद होगा होट और बजार सोसल डिस्टेंसिक साथ खुले रहेंगे वहीं साधी और अंतियोष्टी में 100 लोगों को ही सामिल होने की अनुमती है आज से मौसम होगा समान्य जारखन में रविवार से मौसम समान्य होगा पिछले पांच दिनों से राजे में साइकलोनिक सर्कुलेशन की वज़ा से मौसम में आए बदलाव से आमजन को थोड़ी रहात मिलेगी सिस्टम के कमजोर होने की वज़ा से राजे के उपरी हिसे में चाहे बादल छटने लगेंगे और मौसम सुस्क होगा बता दे आसमान साफ होने से खिली धूप मिलेगी इसके साथ ही रात के तापमान में 2-4 डिग्रिशे से गिरावट आएगी इससे साम में कौनकरनी बढ़ेगी मौसम केंद्र के बैजाने के मुताबिक सरनिवार को राजे के दक्षिनी एममा दिभाग में कई अस्तान पहल के समधर्च की बारिस हुई है युवाओ को रोजगार देने के लिए कैबिनेट में 10,000 नौकरी पर लग सकती है मुहर युवाओ को रोजगार देने को लेकर हेमंद सुरेन सरकार रेस है बताद निवक्ति निमावली में संसोधन के बाद विभीन भी भागो में निवक्तियों का रास्ता साफ हो गया है बुद्वार को होने वाली राजे कैबिनेट की बैठक में 10,000 नौकरी देने के निरने पर मुहर लगाने की उमीद है बताद अभी तक की तैयारियों के अनुसार सरकार आम लोगों को रहात और रोजगार देने वाली कई निरनायों को जमीन पर उतारेगी और कैबिनेट में इससे समंधित कई प्रस्ताव आने वाला है सूतरों के अनुसार 29 जनौरी 2022 को होने वाली कैबिनेट की बैठक के लिए प्रस्तावों के संक्या 40 से अधिक हो सकती है जिन में रोजगार के आउसर मुहया कराने वाले प्रस्ताव पर मुखा है बता दे मादमिक सिक्चाग पलस टू सिक्चाग और कई परकार के नौकरियों के लिए नियमावली को संस्वधित किया जा चुका है और आब इसे कैबिनेट से स्वकृत्ति मिल जाएगी निदार जारा है कि आप तक जितनी नहीं मावलीकु स्बिन्विक करते मिलगा है उसके इसाब से 10 जारत के काईब नगऄ उक्रीयों का माद प्रसस्त हो रहा है जार्खन में और मैंगी क्रोन के एक साथ 14 मामले मिले हो जाए सतर्ख जारखन में कोरोना का बरतमान संक्रमन ओमिक्रोन की वज़ा से ही हो रहा था बता दे राजे में पहली बार कोरोना के इस बेरियंट की होने की पुष्टी हुई है कूल 14 सेंपल में ओमिक्रोन मिला है बता दे रिम्स से भोनेस्वर इस्थीद ILS में भेजे गए सेंपल की होई जिनोम सिक्वेंसिंग में इतने सेंपल में ओमिक्रोन होने का पता चला है बता दे रिम्स से इसी मार 3 जनवारी को कुल 87 सेंपल जिनोम सिक्वेंसिंग के लिए भुनेश्वर भेजे गाय थे इसमें से 47 सेंपल की जिनोम सिंक्वेंसिंग हुई सनिवार को साम में इसकी रिपोर्ट आई जिसमें 14 सेंपल में ओमिक्रोन होने का पता चला है इस तरह लगवक 30% सेंपल में ओमिक्रोन होने की पुष्टी हुई है ज्यारखन पंचाज चुनाव में देरी सरकार की मनसा पर सवाल दिपक परकास भाजपा के परदेश अध्यक्ष दिपक परकास ने पंचाज चुनाव को लेकर राजसरकार पर टालमटोल का रोप लगाया है दिपक परकास ने कहा है कि पंचाय चुनाव कराने को लेकर राज सरकार की मनसा साप नहीं है। IIT धनबाद के छात्र अभिनव को गूगल ने दिया 56 लाख का पैकेज। धनबाद के ही मैथ और कम्प्यूटर के छात्र को ओफ केंपस में 100 रुपे सलाना पैकेज मिला है। ड्रॉप आउट बच्चों की पहचान के लिए हाउस होल्ड सर्वे के लिए सहयोग करेंगे डिसी। सिक्षा भी भागने सभी जीलों के उपायुकतों से हाउस होल्ड सर्वे के लिए सहयोग की अपिल की है। इसके लिए जहरकन सिक्षा पर्योजना परिशत की राजे पर्योजना निदेशक की रन कुमारी पासी ने पत्र लिखा है। बताजे राजे के सभी घरों का हाउस होल्ड सर्वे करने और ड्राप आउट वर आउट अफ इसकूल वाले बच्चे की पाचान के लिए सिसू पंजी त्यार की जा रही है। इसमें सिक्षकों को हर घर में जाना है और बच्चों से समधी जनकारी लेनी है। ड्राप आउट वर आउट अफ इसकूल वाले बच्चे को सिक्षा के मुखे धारा में जोडने के लिए हर साल सिसू पंजी अपडेट की जाती है। इस सर्वे के जरिये ही आउट अफ इसकूल वाले बच्चे के 2022 स्टेज के लिए योजना त्यार की जाएगी। इसके लिए सभी जीलो के DE और DSE को निर्देश दिया गया है। इस पी को बरखास्त करने की मांग लगातार जार्खन सरकार से की जा रही है। उन्होंने कहा कि जार्खन के कई सरों में लाल जी के समर्थन में जूलूस और केंडल मार्च निकाला जा रहा है। जार्खन में सुक्रवार को 37,4 मरीज मिले जबकि 1807 मरीज स्वस्थ भी हुए है। 33,192 है। भारत में 2,46,355 केस मिले हैं जबकि 1,39,546 मरीज स्वस्थ हुए। भारत में कूल एक्टिव केस की संख्या 15,34,310 है। जार्खन के आज का कुरोना अप्टेट के लिए साम 5 बजे का नियूज देखना ना भूले। बेरोजगारी भात्ता की रासी जार्खन सरकार ने वापस मंगा ली। जार्खन के सहीद कुंदन ओजा को सेना परमुख ने सहीद के पत्नी को दिया सेना मेडल। भारत चीन सीमा की गलवान घाटी में चीनी सेनकों के साथ हुई हिंसक जड़प में सहीद हुए जार्खन के साहिव गंजीले के लाल मिर्जा चो की डिहारी गाव निवासी कुंदन कुंदन कुमार ओजा को थाल सेना दिवस के आउसर पर सनिवार को दिली इस्थीत इंडि सेना मेडल दे कर समानित किया है को रोना काल में जार्खन आने वालों के लिए कड़े नियाम को लेकर रांची जीला पर ससन अलर्ट मोड पर है बताजे रांची एरपोर्ट और रेलवेर स्टेशनों पर आने जाने वाले यात्रियों की कुरोना जांच पर पुक्ता नजर उतर रहे हैं उसकी जांच कराई जा रही है यही हाल रांची और हट्या रेलवेर स्टेशन का भी है चत्रा में जल्द सुरू होगा पावर ग्रीड लंबे समय तक बिजली की किलर जिलने वाले चत्रा जिलाग भवी से बिजली के मामले में काफी उजवल होने वाला है बता दे सिमरिया तथा हंटर गंज मेनी पावर ग्रीड का संचालन सुरू होने के बाद 240 मेगावाट बिली की छामता जिले में और बढ़ जाएगी ईस्रम काड के नाम पर जम कर हो रही है धांधली हजारी बाग परखंड में 50 CSE सेंटर संचाली था है जहां इन दिनों ईस्रम काड बनाने को लेकर ग्रामिनों के भीड लगातार उमर रही है बतादे CSE संचालकों को एक रईस्टेशन के बदले सरकार द्वारा उनके खाते में 16-20 रुपे मिलता है इसके बावजूद कोई CSE संचालक ग्रामिनों से रईस्टेशन लेमिलेशन और प्रिंट आउट आदी के नाम परलाबकों से 40-50 रुपे वसुल रहे हैं जिसके चलते कई गरीब मजदूर किसान पैसे के अभाव में इस्रम काड बनवाने से बंचित हो रहे हैं जिसे देखने और समझने वाला कोई नहीं है पी एलेफाई उग्रवादी के पूलिस से थे अच्छे संबंध पी एलेफाई उग्रवादी दिनेस गोप का पूलिस कर्मियों से भी अच्छे संबंध के खुलासे हो रहे हैं आज निवेस से खुपिया विभाग के भी एक अधिकारी ने पूश्टास की है इस पूश्टास में जनकारी मिली है कि एक इलाके में जमीन खरीदने के बाद कवजा कराने के लिए निवेस ने चार लाक रुपे भी दिये थे हलाकी निवेस का अभियान कलमबद नहीं हुआ है यह भी जनकारी मिली है कि निवेस जेल से खुटने के बाद उसके साथ मार पिट भी हुई मार पिट के बाद वह सिकायत दर्च करवाने धुरुवा थाने गया था उस समय भी थाने को निवेस की गति वीदियो का पता नहीं चल पाया था बतादे बेख़ॉप वो थाना आना जाना करता था कोरोना के कारण पोलियो अभियान पर पड़ा असर कोरोना के बरते संक्रमन को देखते हुए राश्ट्रिये पल्स पोलियो टिका करन कारकरम के तिथी 23 जनवरी से बढ़ा कर अब 27 फरवरी कर दी गई है बतादे केंद्र सरकार के इमिनिटेजेशन डिवीजन ने गुरुवार को एक पत्र रष्टी स्वास्त मिशन जार्खन को भेज पुन निधारी तिथी की जनकारी दी है जिसके बाद राजधानी सहित पूरे राजजे में 27 फरवरी से शुरू होगा अभियान बार कॉंसिल ने तीन जीलो के नोटरी पबलिक को सोकाज किया है सेप्टिक बेस्ट मेनेजमेंट पलांट जार्खन के गिरिडी जीले में कच्रे की समस्या से लोग परिशान है सहर में कुड़े कच्रे को कहीं भी फेका जा रहा है इस वज़े से जल भोमी और वायू परदूसन फैलने के संका बढ़ रही है हलाकि इन समस्याओ को देखते हुए कड़रों की लागत से जीले के बेगा बांद परखाण रिश्थीत मोती लेता पंचायत में सेप्टिक वेस्ट मेनेजमेंट पलांट का निर्मान किया जा रहा है इसका मोख्य उदे सर की साप सपाई से निकल लेक कचरे को परवंधन कर जल वायू और भोमी परदूसन को फैलने से रोकना है सीएम हमन्त के हाथों मिला चेक अधिकारी कर रहे हैं खेल जारखन में योजना के नाम पर धोखा देने का खेल चल रहा है बता दे लाभोक सरकार की योजना मिलने के बाद भी खुद को ठागा हुआ महसूस कर रहे हैं हैरान करने वाली बात ए है कि मुख्य मंत्री हमन्त्री हमन्त्रेन के हाथों बित्रित की गई योजना के बावजूद लाभोकों के हाथ खाले है बता दे मुख हमंत्री रोजगास रिजन योजना के तहत लाभको को हमन सुरेन के हाथों मिली 50 से रुपए के डमी चेक की क्या हाई हकीकत इस खास रिपोर्ट में समझ जाएंगे बता दे मुख्य मंत्री रोजगास रेजन योजना को लेकर है मनसुलिन सरकार हर दिन नए दावे कर रही है योजना के तहुत रोजगार के लिए दी जाने वाली रासी से बविस को सवारने का दावा किया जा रहा है आपके अधिकार आपकी सरकार आपके दवर काकरा में मुख मंत्रोजगासी रेजन के तहाद कई नौजवान लाभकों को 50 से रुपे काट चेक बटा गया पर सरकारी चेक कैस हो पाएंगे लाभकों को 1980 का लाभ मिलेगा यह बात उठता है सबर आदिम जन जाती की 5 लड़कियों को 90,006 लाख में बेचा जम सेथपूर में मानो तसकरी के एक बड़े गिरों का बंडा फोड हुआ है चुड़ी फैक्टरी में काम दिलाने के नाम पर गुंड़ा बंदा थाना छेतर के पहाडपुर गांग की 5 सबर लड़कियों की बिक्री करने वाले गिरों का पूलिस ने बंडा फोड किया है बतादे पूलिस ने गिरों के 5 लोगों को गिरफतार भी किया है जिसमें एक महिला सामिल है इसके अलावा पूलिस ने एक नवालिक समय तीन लड़कियों को बरामत कर लिया है दो लड़कियों और तीन आरोपी की गिरफतारी के लिए पूलिस मद्यपरदेश और रायस्थान के अलग-अलग जिलों में छापे मारी कर रही है गिरफतार होने वालों में गुंडा बांदा के बालेश्वर मुंडा मद्यपरदेश के सीव पूरी जिलाक के कुवेर सिंग, पपु परहिया, मंटु गोस्वामी और महिला, मक्डी राठोर सामिला ज्यारखंड में हर रोज 11 क्लोवर की हो रही कोईला चोरी भाजपा विधायक दल किनेता बाबुलन मरांडी ने फिर राजी में कोईला के अवयद कारोबार का ममला उठाया है उन्होंने धनबाद बोकारो और रामगड में बड़े प्रमाने पर संचालित हो रहे कोईले के अवयद कारोबार में पूलिस की सनलिपता का भी अरोप लगाया है और मोखे मंत्री हमान स्रेन को इस बाबत पत्र लिखा है बतादे बाबलन मरांडी ने मोखे मंत्री संडोत किया है कि वे ब्यक्तिगत रोची लेकर कई जीलों में चल रहे कोईले के अवयद कारोबार पर नकेल कसे और इसमें सामिल पूलिस अधिकारों को दंडित करे नवजात सिसु को 22,000 में खरीद कर ले जा रही थी महिला यारपोट पर पूलिस ने दबोचा राजधनी से नवजात खरीद कर मुंबाई ले जाने के करम में राची अरपोट पर निखत परवी नमक मैला को गिरफतार किया गया है उसे सुक्रवार को हुमन ट्रेफिकिंग के आरोप में नयाई खिरासत में जेल भे दिया गया है बता देखोत वाली एंटी हीउमन ट्रेफिकिंग थाना की पूलिस ने करवाई की है और ओपीने नवजात को सोना हातू की रतनी देवी से 22 या रुपय में खरीदने की भी बात सोईकारी है धन्यवाद